तो दोस्तों, आईएलओ के थीम पे इशू किया गया इस पाँच रुपये सिक्के में कौन सा मिंट का कॉइन आज की डेट में रेयर या फिर स्कैच कैटेगरी में आता है, कौन सा मिंट आपको कलेक्शन करना चाहिए और फ्यूचर में कौन सा मिंट से आपको अच्छा खासा कीमत, अच्छा खासा वैल्यू मिल सकता है, इसी के बारे में आज की इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे। मैं हूं दीप, numispage चैनल में अगर आप नए हैं, मेरा वीडियो अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि कॉइन्स और note से रिलेटेड ऐसा ही वीडियो, ऐसा ही कंटेंट मैं आपके लिए अपलोड करता रहता हूं और आगे भी अपलोड करता रहूँगा। और दोस्तों, जिन्होंने सब्सक्राइब करके रखे हैं और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस नहीं किए हैं तो प्लीज़ बेल नोटिफिकेशन को भी आप प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो, नया वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों आइए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। आईएलओ के थीम पे पाँच रुपये के इस सिक्के को जनरल सर्कुलेशन में पहली बार इशू किया गया था 1994 में। और इस सिक्के के जो रिवर्स साइड है, रिवर्स साइड का खूबसूरत डिज़ाइन आप देख सकते हैं। आईएलओ के थीम है एकदम सेंटर में, बड़े अक्षर में है आईएलओ, और ऊपर है हिंदी में श्रम जगत, और राइट साइड में है इंग्लिश में वर्ल्ड ऑफ वर्क। और जो थीम है, थीम के नीचे है दो डेट, आप देख सकते हैं 1919 से 1994, और उसके बीच में एकदम सेंटर में नीचे आप देख सकते हैं इस कॉइन का मिंट मार्क। मेरे हाथ में ये जो कॉइन है ये मुझे जनरल सर्कुलेशन से मिला था और इसका मिंट मार्क है डॉट, जो है नोएडा मिंट का मिंट मार्क। और इस कॉइन को तीन अलग-अलग मिंट से इशू किया गया था, बॉम्बे, हैदराबाद और नोएडा। कैलकाटा मिंट से इस कॉइन को इशू नहीं किया गया था। और ओवर साइड में आप देख सकते हैं अशोका लायन कैपिटल, उसके नीचे सत्यमेव जयते हिंदी में, उसके नीचे फाइव भारत हिंदी में, इंडिया इंग्लिश में, रुपए हिंदी में और रुपीस इंग्लिश में। और दोस्तों ये जो सिक्का है नाइन ग्राम वेट का, ये पहला सिक्का है दोस्तों। इससे पहले इंदिरा गांधी और जवाहरलाल नेहरू वाला पाँच रुपये का सिक्का आता था जो 12.5 ग्राम वज़न का होता था, लेकिन उसके बाद नाइन ग्राम वज़न में ये आईएलओ वाला पाँच रुपये का पहला सिक्का है जो नाइन ग्राम वज़न में जनरल सर्कुलेशन में इशू किया गया था। तो दोस्तों, और इसका जो एज है वो भी आप देख सकते हैं, सिक्योरिटी एज में आता है ये सिक्का। तो दोस्तों आइए बॉम्बे, हैदराबाद और नोएडा मिंट से, नोएडा मिंटों में से कौन सा मिंट आज की डेट में रेयर या फिर स्कैच कैटेगरी में आता है और कौन सा मिंट आपको कलेक्शन करना चाहिए और फ्यूचर में कौन से मिंट से आपको अच्छा खासा वैल्यू मिल सकता है, कॉइन बुक से और भी डिटेल में देख लेते हैं।
तो दोस्तों कॉइन बुक में इस कॉइन का आईएलओ वाला पाँच रुपये कॉइन का रिवर्स साइड और ओवर साइड का फोटो दिया गया है। एकदम ऊपर है वर्ल्ड ऑफ वर्क आईएलओ 1990 से 1994, मिंट ईयर है 1994, मेटल है कॉपर निकल, वेट है 9 ग्राम्स, साइज है 23 एम एम, इस कॉइन का डायमीटर है 23 एम एम, शेप है सर्कुलर, मिंट है बॉम्बे, हैदराबाद और नोएडा। रेयरिटी अगर चेक करें तो आप देख सकते हैं तीनों ही मिंट का कॉइन आज की डेट में कॉमन कैटेगरी में आता है। ये बुक में दिया गया है, आगे मैं आपको बताऊंगा। फाइन कंडीशन में ten rupees, very fine condition में fifteen rupees, extra fine condition में ट्वेंटी फाइव रुपीज़ और यूएनसी कंडीशन में हंड्रेड रुपीज़ बॉम्बे मिंट का कॉइन का प्राइस कॉइन बुक में दिया गया है। हैदराबाद और नोएडा मिंट का जो प्राइस है वो सेम है। फाइन कंडीशन में ten rupees, very fine condition में fifteen rupees, extra fine condition में ट्वेंटी फाइव रुपीज़, लेकिन यूएनसी कंडीशन में वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ हैदराबाद और नोएडा मिंट का कॉइन का प्राइस। लेकिन बॉम्बे मिंट का कॉइन का प्राइस है यूएनसी कंडीशन में हंड्रेड रुपीज़, फिफ्टी रुपीज़ का डिफरेंस है। क्योंकि दोस्तों आज की डेट में हैदराबाद और नोएडा मिंट का कॉइन स्केच कैटेगरी में आ गया है, लेकिन बॉम्बे मिंट का कॉइन आज भी कॉमन कैटेगरी में है। और बॉम्बे मिंट का जो कॉइन का जो बुक में जो प्राइस दिया गया है ये लगभग सेम ही प्राइस है, दस बीस रुपये ऊपर नीचे हो सकता है। लेकिन हैदराबाद और नोएडा मिंट का कॉइन का जो प्राइस है उसका कीमत आज की डेट में आपको और भी ज़्यादा मिल सकता है। फाइन कंडीशन में twenty rupees, very fine condition में thirty rupees, extra fine condition में फिफ्टी रुपीज़, लेकिन यूएनसी कंडीशन में हैदराबाद और नोएडा मिंट का कॉइन का प्राइस आपको मिल सकता है टू हंड्रेड रुपीज़ से टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के आसपास। यूएनसी कंडीशन में हमेशा किसी भी कॉइन का प्राइस ज़्यादा होता है। और आईएलओ आप देख सकते हैं मिंट ईयर है 1994, बहुत साल हो गया है और जनरल सर्कुलेशन से यूएनसी कंडीशन में मिलना ये कॉइन लगभग नामुमकिन है, मिलना बहुत ही मुश्किल है। जो कॉइन मेरे हाथ में था वो भी मुझे जनरल सर्कुलेशन से ही मिला था और वो वो कॉइन भी आप देख आपने देखा है दोस्तों, वो कॉइन भी यूएनसी कंडीशन का नहीं है, वेरी फाइन से एक्स्ट्रा फाइन भी नहीं है, वेरी फाइन कंडीशन में वो कॉइन है जो मुझे जनरल सर्कुलेशन से मिला था और उस कॉइन का मुझे मिल सकता है आज की डेट में थर्टी रुपीज़ के आसपास। लेकिन वो कॉइन अगर यूएनसी कंडीशन में होता तो उस कॉइन का मुझे मिल सकता था टू हंड्रेड रुपीज़ से टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के आसपास। तो दोस्तों अगर आप कलेक्शन करना चाहते हैं तो आप हैदराबाद और नोएडा कलेक्शन कीजिए, बॉम्बे मिंट भी आप कलेक्शन कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि मैं तीनों ही मिंट का कॉइन कलेक्शन करूं और उसका एक सेट बनाऊं ताकि आपको अच्छा खासा कीमत मिल सके, तो आप ज़रूर कलेक्शन कीजिए।
और अगर आप परचेस करना चाहते हैं अपने कलेक्शन के लिए तो फाइन, वेरी फाइन और एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन का आप परचेस मत कीजिए, आप यूएनसी कंडीशन में ही परचेस कीजिए। बॉम्बे मिंट का कॉइन आपको आज भी यूएनसी कंडीशन में किसी भी डीलर से आपको हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। हैदराबाद और नोएडा मिंट का थोड़ा सा ज़्यादा प्राइस आपको देना पड़ेगा, लेकिन फिर भी आपको 200 से 250 रुपीज़ के बीच में मिल जाएगा। तो आप अपने कलेक्शन के लिए बॉम्बे, हैदराबाद और नोएडा तीनों ही मिंट का कॉइन यूएनसी कंडीशन में कलेक्शन कीजिए, ताकि फ्यूचर में आपको इस सेट का अच्छा खासा कीमत मिल सके। तो दोस्तों आज का ये छोटा सा वीडियो, आज का ये जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिए। आप कमेंट करते हैं, चैनल को लाइक करते हैं, वीडियो शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, इससे मुझे बहुत ही मोटिवेशन मिलता है। इसीलिए मैं एवरी डे वीडियो अपलोड करने की कोशिश करता रहता हूँ। अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में या फिर मुझे मेल कर सकते हैं इस मेल आईडी पर contact at the rate numispage dot in. तो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।